Indirect assessment, bipolar disorder. So uh, we discussed so many things that in indirect reference uh, जब भी हम असेसमेंट की बात करते हैं तो basically we are talking about the informal assessment. अब इनफॉर्मल असेसमेंट में हमारे पास इंटरव्यूज़ हैं और हमारे पास बेसलाइन चार्ट है। इंटरव्यूज़ में डेफिनेटली इम्पॉर्टेंस है क्लाइंट की जो सारी लाइफ हिस्ट्री है उसको गैदर करना होता है, उसके बारे में हमने इंफॉर्मेशन जो है वो लेनी होती है ताकि हमें ये पता चल सके कि उसकी अर्ली चाइल्ड डेवलपमेंट हिस्ट्री जो है वो कैसी थी, उसकी मदर का प्रेगनेंसी का पीरियड कैसा था, उसकी डिलीवरी कैसी थी, उसका जो फैमिली इन्वायरमेंट है वो कैसा है, उसके स्कूल के अंदर रिलेशनशिप कैसे हैं, उसकी एकेडमिक परफॉर्मेंस कैसी है, उसके पेरेंट्स का मैरिटल रिलेशनशिप कैसा है, अगर एडोलसेंस है तो कल्चरली रेफरेंस में ये देखा जाता है कि आइदर अंगेज्ड है या अंगेज नहीं है, उसके रिलेशनशिप कैसे हैं। तो ये चीज़ें जो हैं ये सारी चीज़ें एक्सप्लोर की जाती हैं। जब हम बायपोलर डिसऑर्डर की बात करेंगे तो उसमें हम मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन की भी बात करेंगे, जो कि हम जब हम इंटरव्यू कर रहे होंगे उस वक़्त हम क्लाइंट का लेंगे। अब जो मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन है उसमें जो मूड और अफेक्ट है वो बहुत इंपॉर्टेंट है कि क्लाइंट हमें क्या रिपोर्ट कर रहा है और हमारी ऑब्जर्वेशन क्या है। इसी तरह हम क्लाइंट से आ, पता करेंगे कि either he or she is suffering from delusions और हलूसिनेशंस और नॉट. उसकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग, उसकी जजमेंट, उसकी इंसाइट जो है वो मेज़र की जाएगी मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन के through. So these things are very important क्योंकि ये सारी चीज़ें हमें ये बताएंगी कि either the client is having the psychotic features or not. क्योंकि जब हमने उसका कोर्स डिफाइन करना है तो हमने ये भी एक्सप्लेन करना है कि वो जो उसके अंदर आ, कोई भी एपिसोड इस वक्त चल रहा है वो विद साइकोटिक एपिसोड है या विदाउट साइकोटिक एपिसोड है। तो ये चीज़ जो है ये आपने इंटरव्यू के दरमियान डिटेक्ट करनी है। Then we will move towards the baseline chart. Baseline chart जैसा हम सबको पता है कि हम उसमें एंटीसीडेंट इवेंट्स पूछते हैं, थॉट पूछते हैं, बिहेवियर पूछते हैं, फ्रीक्वेंसी पूछते हैं, इंटेंसिटी पूछते हैं। These are the different things. तो अगर हम एक ऐसा शख्स जिसको मीनिया का एपिसोड होगा उसकी अगर हम जो थॉट प्रोसेसिंग है उसको हम देखना चाहेंगे या उसके बिहेवियर को मेज़र करना चाहेंगे तो हम अगर ये एक इसके बेस लाइन चार्ट हम देंगे तो उसमें हम देखते हैं कि जो आदिल है on twenty six he went on the garment shop. Basically Adil एक क्लर्क था, ठीक है। अब उसने क्या किया, उसने बहुत सारे पैसे खर्च कर दिए अपने कपड़े ख़रीदने के लिए और उसने ऐसा कब किया, उसने पाँच दिनों के अंदर कम अज़ कम तीन दफ़ा ऐसा किया। और उसकी थॉट क्या आ रही थी उसको कि I am a millionaire. तो जैसा हमने बात की थी कि जो इन्फ्लेटेड सेल्फ एस्टीम होती है या ग्रैंडियोसिटी का आइडिया होता है या एक्सपेंसिव बिहेवियर होता है, तो वो सारी चीज़ें जो हैं वो आपको इसके अंदर नज़र आ रही हैं।
Then on twenty eighth जो है वो उसने क्या किया कि वो बहुत ज़्यादा ओवरली ड्रेस्ड अप हो गया और उसने क्या किया कि अपने कुलीग से कहा कि मैं आज प्राइम मिनिस्टर से मीटिंग के लिए जाऊंगा और उसने जो इतनी भी प्रीवियस मीटिंग्स थी उसके ख़्याल में जो उसने प्राइम मिनिस्टर से की थी वो उनके बारे में बात करना शुरू कर दिया। और उसकी थॉट क्या थी कि आज जो है उसे प्राइम मिनिस्टर से ज़रूर मिलना चाहिए। और ऐसा कितनी दफ़ा हुआ, एक दिन के अंदर चार दफ़ा हुआ। तो इस तरह के जो inflated self esteem, ideas of grandiosity, expansive behaviour, आपको जब आप बेस लाइन चार्ट लोगे आइदर क्लाइंट से, अगर एक्टिव फेज़ में है तो मुश्किल होगा, डेफिनेटली आप उसकी फैमिली को कहोगे कि वो इन चीज़ों को रिपोर्ट करे और जब वो आपको रिपोर्ट करेंगे तो आपके सामने कुछ इस किस्म की बेस लाइन चार्ट आएगी। डेफिनेटली वो डिफरेंट होगी, उसमें उसके जो भी क्लाइंट के प्रॉब्लम्स होंगे उस रेफरेंस में होंगे, ठीक है। तो आपने बेस लाइन चार्ट लेके इस चीज़ को डिटर्मिन करना है कि उसका थॉट पैटर्न कैसा चल रहा है और उसका बिहेवियर कैसा चल रहा है, ताकि उस हिसाब से उसकी मैनेजमेंट प्लान जो है वो डिवाइस किया जा सके। Thank you.